स्वागत करती हूँ आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel iLawTalks पर। दोस्तों, मैं डॉक्टर इरशाद खानम आज फिर आपके सामने एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। आज मैं आपको हिंदू विधि के अंतर्गत हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में शून्य एवं शून्यकरणीय विवाह में क्या अंतर होता है उसके बारे में बताऊंगी। पर उसके पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं शून्य और शून्यकरणीय विवाह में क्या अंतर होता है उसके बारे में। देखिए, मैंने अंतर को जो है आधार में डिवाइड किया हुआ है। इसके तीन मैंने बनाए हैं अलग-अलग तरीके से ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए। पहले मैंने आधार लिखा है कि क्या आधार है इनके अंतर के, और फिर मैंने शून्य और शून्यकरणीय विवाह को लिखा है। देखिए, सबसे पहले हम आधार को देखते हैं। शून्यता संबंधी आधार शून्य विवाह में देखते हैं। शून्य विवाह जो है वो आरंभ से ही शून्य और प्रभावहीन होता है, और शून्यकरणीय विवाह जो होता है वो शून्यकरणीय विवाह तब तक वैध है जब तक पीड़ित पक्ष की याचिका पर शून्यकरणी ना हो जाए। मतलब जो शून्य विवाह है वो तो जैसे ही आपका विवाह हुआ उसी दिनांक से वो शून्य होगा, उसी दिनांक से वो प्रभावहीन होता है, उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है आपकी ज़िंदगी में, लाइफ में। लेकिन शून्यकरणी ऐसा होता है जो शून्य नहीं होता है, बल्कि आपको कुछ आधार लेके न्यायालय में जाना पड़ता है और उन आधारों पर आप न्यायालय से अपने विवाह को शून्यकरणी करवा लेते हो। अस्तित्व संबंधी आधार नंबर दो पे, अब उसका अस्तित्व है या नहीं है अब हम वो देखते हैं। शून्य विवाह न्यायालय की दृष्टि में ना तो अस्तित्व में होता है और ना आता है। जो शून्य विवाह है न्यायालय उसको ऐसा मानता है कि उसका कोई अस्तित्व है ही नहीं। लेकिन शून्यकरणीय विवाह, शून्यकरणीय विवाह जो होता है वो न्यायालय द्वारा शून्य करने से पहले तक अस्तित्व में होने के साथ साथ वैध भी होता है। देखिए, शून्य और शून्यकरणीय विवाह कैसे अस्तित्व में और बिना अस्तित्व के होगा। शून्य विवाह मतलब एक ऐसा विवाह जहाँ पे आप रिश्तेदारी में भाई बहन लगते हो या सपिंड हो और ऐसे में आपको पता नहीं है और आपका विवाह हो गया है, या पता भी है और आपने लव मैरिज कर ली है या प्रेम विवाह कर लिया है, और तो ऐसा विवाह जो होता है जो कि धारा पाँच के अंतर्गत बताया गया है कि आप जो आवश्यक विवाह की शर्तें हैं उसमें उन्होंने स्पष्ट आपको बताया है कि कौन-कौन सी कंडीशन होगी जहां आपका विवाह शून्य है। अगर उस कंडीशन में आप विवाह करते हो तो आपका विवाह जो है वो प्रारंभ से ही शून्य होगा। जैसे एक पत्नी के होते हुए दूसरी, दूसरा विवाह कर लेना, तो वो विवाह आपका दूसरा विवाह जो है वो जिस दिन आपने विवाह किया है उसी तारीख से वो शून्य है।
और शून्यकरणीय विवाह, जैसे कि कोई नाबालिग लड़की है और अगर उसने विवाह उसका नाबालिग है और उस उस उम्र में उसका विवाह हो गया हो, लेकिन जब वो अट्ठारह की होती है, बालिग होती है, तो वो उस विवाह को मानने से इनकार कर देती है, तो वो न्यायालय में जाएगी और वहाँ जाके अपने विवाह को शून्यकरणी घोषित करवा लेगी। तो जब शून्यकरणी का विवाह का अस्तित्व तो होता है, जब वो जब तक कि वो न्यायालय में जाकर उसको शून्यकरणी ना करवा ले, तलाक ना ले ले। तीसरा आधार हमारे पुनर्विवाह करने पर दंड संबंधी। अब जो शून्य विवाह है उस वो शून्य विवाह में पुनर्विवाह कभी भी हो सकता है, दंड का भागी नहीं होगा, ना ही विवाह के अपराध का दोषी होगा, क्योंकि उसका विवाह तो शून्य ही है। अगर वो दूसरा विवाह भी कर लेता है तो उसको किसी भी तरह की कोई पनिशमेंट नहीं मिलेगी। और शून्यकरणी विवाह में शून्यकरणी विवाह न्यायालय द्वारा शून्य घोषित करने से पहले यदि कोई पुनर्विवाह करता है तो दंड व द्विविवाह का दोषी होगा। मतलब इसको आप ऐसे समझ लें कि अगर नाबालिग की शादी हुई है और लड़की नाबालिग है और लड़का बालिग है, अब इस कंडीशन में लड़की को बालिग होने में थोड़ा वक्त लगेगा ताकि वो अपने विवाह को शून्य करनी करवा सके। इसके पहले लड़का जो है वो दूसरा विवाह कर लेता है, तो वो विवाह जो है वो अभी अस्तित्व में है। अभी लड़की ने जो है विवाह को शून्य करनी कराने के लिए कोर्ट में जाके आवेदन नहीं दिया है, तो यहाँ पर उसको जो है पुनर्विवाह का दोषी होगा और दंड का भागी भी होगा। चौथा हमारा पॉइंट है दायित्व और अधिकार संबंधी के शून्य शून्य करने विवाह में दायित्व और अधिकार उत्पन्न होते हैं या नहीं होते हैं। तो शून्य विवाह में दायित्व व अधिकार नहीं होता है, परंतु शून्यकरणी विवाह में दायित्व व अधिकार उत्पन्न होते हैं और वैध भी रहते हैं जब तक कि न्यायालय उस विवाह का अंत ना कर दे। हमारा आखिरी और पांचवा पॉइंट है याचिका प्रस्तुत करने का अधिकार। शून्य विवाह में विवाह का कोई भी पक्षकार धारा 11 के अंतर्गत विवाह को शून्य घोषित करवाने के लिए याचिका प्रस्तुत कर सकता है, परंतु शून्यकरणी विवाह में केवल पीड़ित पक्षकार ही जो है वो विवाह को शून्यकरणी करवा सकता है। और शून्य विवाह में क्या है, विवाह को शून्य घोषित कराने के लिए याचिका कोई भी पक्षकार, लड़का और लड़की दोनों में से कोई भी पक्षकार जो है वो याचिका न्यायालय में लेके आ जाएगा, परंतु शून्यकरणी विवाह में केवल पीड़ित पक्षकार, जिसको जो कि पीड़ित है, केवल वही पक्षकार जो है वो शून्यकरणी कराने जाएगा। धारा 16 हम देख लेते हैं कि शून्य और शून्यकरणी विवाहों से अगर कोई संतान उत्पन्न हो जाती है तो ऐसी उत्पन्न संतानों की धर्मजता क्या होगी।
तो पहला है, ऐसा विवाह जो धारा 11 के अधीन अंत और शून्य होता है उसकी संतानें वैध और धर्मज होगी, चाहे ऐसा विवाह विधि संशोधन अधिनियम 1946 के प्रारंभ में या पश्चात में हुआ हो। नंबर दो, विवाह को खत्म करने की डिग्री मंजूर की गई हो, वहाँ डिग्री से पूर्व उत्पन्न हुई अथवा गर्भ में आई हुई ऐसी संतानें विवाह खत्म होने की डिग्री के बाद भी धर्मज संतानें मानी जाएंगी। और तीसरा है, धर्मज संतानों को अपने माता-पिता के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति की संपत्ति पर किसी भी प्रकार का कोई अधिकार नहीं होगा। तो दोस्तों, आज हमने शून्य और शून्यकरणीय विवाह में क्या अंतर होता है उसके बारे में पढ़ा है। अगर आपके को मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अगले वीडियो में हम फिर एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।